हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक फ्रेंड्स आज मैं आपको फेश से रिलेटेड यह एक फेश बना कर दिखाऊंगा यह फेश मेरी मम्मी जी का है तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते ही इस पर मैं फेश बनाँगा इसमें मैं दो कील भी लगाया हूं जिससे की फेश मिट्टी का उसी की उपर रहे और नीचे की और नकिस की और मैं इसमें स्केचिंग पहले कर लिया है इसके बाद स्केचिंग करने के बाद अब मैं इसमें मिट्टी लगा रहा है है आप देख रहे हैं यह जो इसकेचिंग मैंने किया है यह क्यों किया है इसलिए किया है प्योंकि जो मैं मिट्टी का सेव दूआ तो यह सही प्रिकार से आये है अब sketching से यह होता है कि जो मुझे आख बनाना है नाख बनाना है जो भी model बनाना है वो मैं कहां बनाऊं और कितना बड़ा बनाऊं वो उस पे depend रगता है sketching बना तो sketching से सबसे बड़ा यह फाइदा रहता है कि मेरा चेहरा जो भी मैं face बना रहा हूँ वो सही से आ जाए अब इसको बनाते बनाते मिट्टी लगाते हुए अब मैं इस face को उसी हिसाफ से जिस हिसाफ से मैंने sketching किया है उस हिसाफ से मैं बनाऊंगा अब यह मिट्टी जब लगा लूँगा पूरी तरह से तो हम इसको दिरे इसको मैं दिरे-दिरे का टड़ करूँगा यह मिट्टी को मैं डोल्षी साहता सकी हुए है माले जो पूर्स से यूच करता हं वह दोस मैंने अपने से अपने घरे बनाया हूं अब पुशी टूस से इस मिट्टी को मैं कट करेंगा तो मिट्टी लग चुकी है अब इसको हम यह लग रहा है कि क्या बन रहा है कुछ समझ मिन देंगा लेकिन अब आम इसे तीरे तीरे जैसे करेंगे तो यह वह आकार आने लगे यह देखिए यह रहा मेरा डूस जिससे मैं कि कट कर रहा है यह अपने से घर में बनाए जाता है और मार्केट भी मिलता है लेकिन इसे मैं अपने से बना दिया है अब मैं धीरे धीरे कट करते हुए जब यह सेव आ जाएगा तो हम इसे थोड़ा सा पानी डालोगे इससे हम धीरे धीरे क्लीन करेंगे क्लीन करने के बाद थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे एक डम क्लीन नहीं करेंगे क्योंकि अभी इसमें बहुत काम है अब चस्मा बनाने का देखिए जैसे मैं इसमें चस्मा बना रहा हूँ अब चस्मा को भी ट्रांस्पेरिंट ग्लास जैसे बनाना है मैं ग्लास तो लगाँगा नहीं क्योंकि मिट्टी से बना रहा हूं इसको ऐसा हम चस्मे का भी सेब देंगे जैसा की लगे की चस्मा में ग्लास लगा हुआ है तो उसी साफ से हम इसको सेफ देंगे चस्मे का पहले तो हम चस्मे का बिल्कुल से फ्रेम बना लेंगे तो फ्रेंड्स आप लोग भी इसी तरह किसी भी फेस को मॉडल बनाना चाहते हैं तो वीडियो को लाश तक देखें और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को जुरूर प्रेस करिए ताकि जो नए वीडियोज हैं वो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें और बकाया आपको और वीडियो की लिंक आपको वीडियो की लाश्ट में हिंड में मिल जाएगी सो फ्रेंड्स तब तक के लिए धन्यवाद कर दो कि लेनम हैं आपको पहले हैं आपको प्रेश भाश सबस्ट प्रेंश पलब का जाएगी झाल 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 झाल